हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खबर लेकर आया हूँ। जो अभी अभी आपका इंडियन कोस्ट गार्ड का पेपर हुआ है, पहले शिफ्ट का जो भी पेपर हुआ है काफ़ी आसान ये पेपर आ गया है। जैसा हमने उम्मीद किया था उससे भी ज़्यादा आसान पेपर आ गया है। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया तो दोस्तों 100% आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुँच जाओगे, क्योंकि जो भी मैं सवाल लेकर आया हूँ, जो भी आंसर की लेकर आया हूँ, सभी को मैं ट्रिक से कराने वाला हूँ। तो गाइस जल्दी से देख लेते हैं, सभी सवालों को ट्रिक से कर लेते हैं फटाफट। सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात, अगर आप 2021 में मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो 2021 में, तो दोस्तों ये प्लेटफॉर्म आपके लिए बेस्ट रहेगा, examatic study. आपको करना क्या है, जो ये नीचे लाल कलर का बटन दिया गया है इसको दबाकर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल examatic study पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। देख लेते हैं गाइस क्या क्या सवाल पूछे गए। पहला सवाल आपके सामने है, अगला आईसीसी महिला T20 विश्व कप कब और कहां आयोजित किया जाएगा? तो गाइस ये किया जाएगा 2022 में। इंपॉर्टेंट सवाल था, और दक्षिण अफ्रीका में। नोट कर लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है गाइस, पढ़ के जरूर जाएंगे। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपसे ये भी पूछ लिया गया, वित्त मंत्रालय के तहत वित्त मंत्रालय के तहत प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना कब लागू की गई थी? तो गाइस ये की गई थी 17 दिसंबर 2016 में। इंपॉर्टेंट सवाल था। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये पूछा गया, हाल ही में न्यू डेवलपमेंट बैंक के नवीन अध्यक्ष किसको चुना गया है? तो गाइस इनका नाम है माइक्रोस ट्रायोस। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपसे ये भी पूछ लिया गया, गुप्त काल में सोने के सिक्के को क्या कहा जाता था? तो गाइस इनको कहा जाता था दिनार। दिनार इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। हाल ही में किस कश्मीरी उत्पाद को जीआई टैग प्राप्त हुआ है? जीआई टैग मतलब ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग। किसको मिला है ये? केसर को। दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर में केसर पहले नंबर पे है। ठीक है गाइस, अगला सवाल भी देख लेते हैं। किताब उल हिंद पुस्तक के लेखक कौन है? तो गाइस इनका नाम है अल बरूनी। अल बरूनी सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। दोस्तों आपको 2 से 3 सेकंड लगेगी, आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए आपने नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिया होगा। गाइस कर लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट चैनल है गाइस। एक सवाल आपसे ये भी पूछा गया, संचारित प्रणाली की खोज किसने की थी? तो गाइस ये की थी विलियम हॉर्वे ने। विलियम हॉर्वे सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल।
एक सवाल आपसे ये भी पूछा गया, नोबेल पुरस्कार के पहले एशियाई विजेता कौन है? तो गाइस इनका नाम है रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल आपसे ये भी पूछा गया, सौर मंडल के बाहर सबसे चमकीला तारा कौन सा है? तो गाइस ये आपका सीरियस। सीरियस इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। इंपॉर्टेंट सवाल था गाइस। दोस्तों reasoning मैथ के सवालों को मैं ट्रिक से कराऊंगा, थोड़ा धैर्य बनाकर वीडियो को देखेंगे। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपसे ये पूछा गया, सेरिकल्चर किससे संबंधित है? तो गाइस ये आपके रेशम कीट पालन से संबंधित है। इंपॉर्टेंट सवाल था। दोस्तों पेपर काफ़ी आसान आ गया है, बस आप लोगों को वीडियो धैर्य से देखना है। अप्रैल 2019 में किसे पीसी चंद्रा पुरस्कार प्रदान किया गया? तो गाइस ये किया गया डॉक्टर देवी प्रसाद शेट्टी को। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपसे ये भी पूछा गया, बस ड्राइवर के पास कौन सा दर्पण लगा होता है? जो गाइस साइड में इनके शीशा लगा होता है, तो वो कौन सा शीशा होता है? ये होता है उत्तल दर्पण। उत्तल दर्पण इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। मतलब क्या होता है कि इसमें दूर का एरिया सारा कवर हो जाता है एक ही शीशे में। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपसे ये भी पूछा गया, भारत की 11वीं पंचवर्षीय योजना किसने तैयार की थी? तो गाइस इनका नाम था के कस्तूरी राजन ने। के कस्तूरी राजन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, फिरोज शाह कोटला मैदान का नया नाम क्या है? तो गाइस इसका नाम है अरुण जेटली स्टेडियम। अरुण जेटली स्टेडियम इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था? तो गाइस ये किया गया था 6 अगस्त 1952 में। 6 अगस्त 1952 इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। परमाणु की संरचना की वर्तमान अवधारणा किस वैज्ञानिक द्वारा दी गई थी? तो गाइस ये दी गई थी नील्स बोर के द्वारा। देख लेते हैं अगला सवाल। दोस्तों ये आपका गणित का सवाल पूछा गया, इसको मैं लॉजिक से बता देता हूँ। 3.6 किलोग्राम का कितना प्रतिशत 9 ग्राम है? तो गाइस देखो, इसको ग्राम में बदल लो, 3600 ग्राम हो जाएगा। कितना एक्स प्रतिशत मान लेते हैं, ये 9 ग्राम के बराबर होना चाहिए। ग्राम से ग्राम कट जाएगा, तो ये आएगा आपका एक्स प्रतिशत, यानी 9 बटे 3600। तो गाइस जब आप इसको काटोगे 9 चौक 3600, यानी ये आपका कितना परसेंट हो जाएगा? ये हो जाएगा ये जो आपका x% है इसको हम x बटे 100 लिख लेंगे और ये हो जाएगा आपका 1/400। तो 0 से 0 कट जाएगी, ये आ जाएगा 1/4%। तो दोस्तों यही सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। आप लोग इस तरीके से सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। तो दोस्तों एक सवाल आपका ये भी पूछ लिया गया, एक चतुर्भुज के चारों कोणों का माप दिया गया है। मतलब चतुर्भुज कुछ भी मान सकते हैं, चार साइड का कोई भी शेप है। सबसे बड़ा कोण क्या होगा? सबसे बड़ा कोण होगा 5। 5 की वैल्यू हमें निकालनी है। तो गाइज क्या करेंगे हम, देखो इनके सभी कोण का एंगल का जोड़ कितना होता है 360। इनको जोड़ लो एक बार, सारों को जोड़ो, क्या आएगा? ये आएगा आपका 12। 12 की वैल्यू कितनी है 360। एक की वैल्यू कितनी होगी? ये हो जाएगी 30 डिग्री। अब निकालनी है 5 की वैल्यू, 5 की गुणा यहाँ पर कर दो, यह आएगा आपका 5 3 15 यानी 150 डिग्री। 150 डिग्री सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे। 150 डिग्री सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे। मैं उम्मीद करता हूँ सभी प्यारे बच्चों ने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। और आप अगर ऐसे पढ़ाई करना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे नीचे लाल कलर का बटन दबाकर। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपसे ये पूछ लिया गया, राम ने एक गाय 12,500 में खरीदकर 4% के लाभ पर बेच दी, तो इसका विक्रय मूल्य बताओ, यानी सेलिंग प्राइस बताओ, बेचने वाला मूल्य बताओ। तो गाइस देखो 12,500 का 4% ले लेते हैं, 4% लोगे तो ये कटेगा, ये आएगा आपका 500। 4% कितना हो जाएगा 500। जब आप ये वाला लाभ, ये आपका प्रॉफिट आ गया, जब इस लाभ को आप इसके खरीदने वाले मूल्य में जोड़ दोगे तो ये आपका निकल के आ जाएगा सेलिंग प्राइस। तो क्या करेंगे, 12,500 में हम क्या जोड़ेंगे, जो ये आपका लाभ आया, ये कितना आया, यह हो जाएगा 13,000। तो दोस्तों जो इसका विक्रय मूल्य होगा, सेलिंग प्राइस हो जाएगा, वो हो जाएगा 13,000। 13,000 इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। हमने क्या किया, इसके जो इसका क्रय मूल्य है, क्रय मूल्य में हमने लाभ को जोड़ दिया, हमारा विक्रय मूल्य निकल के आ गया। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग इस सवाल करके आ सकते थे। I hope दोस्तों ये आपको क्लियर हो गया होगा। अगला सवाल भी देख लेते हैं, ऐसे ही लॉजिक से कर लेते हैं।
तो दोस्तों एक सवाल आपसे ये भी आसान पूछा गया, 550 रुपये को राम तथा श्याम में 5:6 में बांटिए। तो गाइस क्या करेंगे, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी 11, और इसका टोटल जोड़ दिया गया है 550। 11 की वैल्यू होगी 550 के बराबर, 1 की वैल्यू होगी 50 के बराबर। अब इन दोनों में बांटना है, राम और श्याम में, 50 से गुणा कर दोगे दोनों साइड, यह आएगा आपका 250, यानी राम को तो दिए जाएंगे 250 रुपये, श्याम को दिए जाएंगे 300 रुपये। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग ये सवाल कर सकते थे। ये आपके श्याम के हैं और ये आपके राम के हैं। आगे बढ़ लेते गाइस, पूरी जानकारी ले लेते हैं। तो गाइस जो भी बच्चों ने मुझे यहाँ पर पहले शिफ्ट के सवाल बताए, 100% रियल सवाल मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आप 2021 में एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, सभी सब्जेक्ट को ट्रिक से पढ़ना चाहते हो, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल examatic study पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।